Hello guys, स्वागत है आपका अपने इस चैनल में जिसका नाम है safety skill. तो दोस्तों आज का हमारा जो टॉपिक है वो है ODC. आप अगर आप एक safety professionals है तो आपने ये शब्द, ये जो वर्ड है आपने कई बार सुना होगा, ठीक है, जिसके बारे में आज हम लोग पूरे <clears throat> अच्छे से जानने वाले हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसका फुल फॉर्म जो है वो हम लोग जान लेते हैं। वीडियो के अंत तक बने रहें क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही इन्फॉर्मेटिव जानकारी देने वाला हूँ। तो जो हमारा फुल फॉर्म है ODC का वो है Over Dimensional Consignment, ठीक है। Over Dimensional Consignment, consignment का मतलब होता है माल, ठीक है, जो कि कंपनी से निकलती है, ठीक है, माल बोले, इंग्लिश में मटेरियल बोले, ये है ODC का फुल फॉर्म। तो दोस्तों आज हम लोग जो ODC के बारे में बात कर रहे हैं ये रोड से जो भी ODC जाती है उसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। आप किसी और, इसको किसी और लेवल में या जैसे मान लीजिए रेलवे में भी होती है ODC, वो ना समझे, या और अगर किसी प्लेन वगैरह में भी हो रही है तो वो ना समझे। हम अभी हम लोग जो भी बात कर रहे हैं वो रोड के लिए बात कर रहे हैं, ठीक है, रोड पे जो ODC चलती है उसके लिए बात कर रहे हैं। तो Over Dimensional Consignment किसे कहते हैं, इसका क्या डेफिनेशन है? कोई भी माल या मटेरियल, ऐसा मटेरियल जो, जो गाड़ी है उसके साइज से बड़ा है, मतलब जो गाड़ी का डाला है जिस पे सामान हम लोग रखते हैं, जैसे टेलर का बैक साइड है, अगर उससे बड़ा जा रहा है, ठीक है। आप ये फोटो देख रहे होंगे, ये इस फोटो में साफ-साफ दिखाया गया है कि जो भी मटेरियल है वो उसके डाला से बाहर है, मीन्स डाला से बाहर आ रहा है, तो उसे हम लोग कहेंगे Over Dimensional Consignment, ठीक है। तो इसके कुछ रूल्स होते हैं, ये कब कंपनी के बाहर से निकलेंगे, कब शिफ्ट होंगे एक जगह से दूसरे जगह, क्या-क्या नियम है वो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे, ठीक है। तो सबसे पहला इस ये रोड के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। बाई रोड ही ये गाड़ी जाएंगी, ठीक है। और इसका जो टाइमिंग है वो है रात के साढ़े दस से सुबह के साढ़े पाँच बजे का टाइमिंग, इसी बीच में ये मूव करेगी, ठीक है। जाने से पहले जिस गाड़ी को जहाँ से निकलना है, जहाँ तक जाना है, वो पूरे रूट का एक बार विज़िट करना ज़रूरी है कि रास्ते में कहीं कोई बैरिकेशन वगैरह तो नहीं है, रोड तो ठीक है, कहीं कोई टहनी तार वगैरह कुछ तो नहीं लग रहा है, ये सब चेक कर लेना है, ठीक है। कहाँ कहाँ मेरा माल फंसेगा, कहाँ मेरी गाड़ी रुकेगी, ये सब पहले ही चेक कर लेना है, सारा इंस्पेक्शन जो विजिट है वो कर लेना है, ठीक है। एक दिन पहले, दो दिन पहले, एक महीने पहले, जब भी हो वो कर ले, ठीक है। निकलने से पहले कंप्लीट कर लेना है, ठीक है। उसके बाद जो भी, अ, लोकल एडमिन जो है उनसे अगर परमिशन वगैरह लेना पड़ता है इसमें, वो परमिशन वगैरह लेना होगा, ठीक है। जहाँ से निकल रहे हैं वहाँ से भी और जहाँ पहुँच रहे हैं वहाँ तक, वहाँ से भी, सभी से आपको जो भी डॉक्यूमेंटेशन वगैरह है, परमिशन वगैरह है, वो लेना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद जब ये गाड़ी निकलेगी तो रात का ही समय रहेगा, साढ़े दस से मॉर्निंग का साढ़े पाँच, तो इस गाड़ी के आगे एक फोर व्हीलर चलेगी हमेशा, ठीक है। उस फोर व्हीलर, फोर व्हीलर में एक फ्लैगमैन रहेगा जो हाथ में टॉर्च लिए रहेगा रेड और ग्रीन का, ठीक है। जो, जो बड़ी गाड़ी है उसको डायरेक्शन दिखाएगा, जो अदर गाड़ी आसपास में है उनको भी उनसे अलर्ट करेगा, ठीक है। ये एज अ सिग्नल मैन काम करेगा और ये हमेशा गाड़ी के जो बड़ी गाड़ी है जिसमें माल है उससे उसके आगे आगे ये चलेगा, ठीक है। और ये जो गाड़ी है जिसमें माल रखा हुआ है इसका स्पीड लिमिट बहुत ही कम रहेगा, ठीक है। जनरली जो, अ, गाड़ी जो अदर होती है फिफ्टी सिक्सटी चल रही है, फोर्टी चल रही है, उसमें नहीं चलेगा, ये बहुत ही मिनिमम स्पीड टेन ट्वेंटी थर्टी इस तरीके से चलेगा, ज़्यादा स्पीड में ये नहीं चलेगा, ठीक है। तो ये कुछ नियम्स हैं जो कि ODC में फॉलो करने पड़ते हैं, ठीक है। जो भी ऑब्जर्वर है, ऑब्जर्वर को पहले रूट चेक कर लेना अच्छे से, उसके बाद परमिशन लेना है लोकल एडमिन से, टाइम जो है उसी टाइम में ही चलना है, उसके अलावा दूसरे टाइम में नहीं चलना, आपको खड़े रहना है रोड पे, ठीक है। जैसे आप लोग देखे होंगे रोड के साइड में गाड़ी खड़े रहते हैं, उसी तरीके से। और हमेशा जब भी ये गाड़ी चलेगी उसके आगे हमेशा एक फोर व्हीलर चलेगा और वो टॉर्च लिए रहेगा जो रेड और ग्रीन कलर का होगा। जब डेंजर होगा या रोड क्लियर नहीं होगा तो रेड जलाएगा और जस्ट ओके होगा सब कुछ तो ग्रीन जलाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये है ODC का पूरा इन्फॉर्मेशन और गाइडलाइन। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक ठोक देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching.